बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। नहाय खाय के साथ छठ पूजा की शुरुआत हो चुकी हो जाती है। नहाय खाय से पहले ही छठ पूजा की पूरी तैयारी कर ली जाती है। इसकी शुरुआत होती है घर की साफ सफाई से। परंपरा के अनुसार घर में एक स्थान पर मिट्टी का चूल्हा बनाया जाता है। छठ पूर्व के दौरान प्रसाद और पूरा भोजन वहीं बनता है। हालांकि आजकल बाजारों में मिट्टी के रेडी टू यूज चूल्हे भी मिल रहे हैं। गेहूं को धोकर सुखाया जाता है। इस दौरान कद्दू की सब्जी बनाने का विशेष महत्व है। मिट्टी के चूल्हे पर ही बनाए प्रसाद। छठ पूजा का प्रसाद उस जगह पर नहीं बनाना चाहिए जहां खाना बनता हो। पूजा का प्रसाद मिट्टी के चूल्हे पर ही बनाए तो यही शास्त्रीय और ये यही बेहतर होगा। प्रसाद बनाने के समय इस बातों का रखें ध्यान। प्रसाद आम की लकड़ी पर बनानी चाहिए। छठ का प्रसाद बनाते समय याद रखें कि भोजन में प्याज और लहसुन का इस्तेमाल बिल्कुल न किया जाए। भोजन शाकाहारी और शुद्ध देसी घी में ही बनाएं। प्रसाद बनाने की विधि। छठ पूजा का जो है प्रसाद वह बिना प्याज, लहसुन और नमक के तैयार किया जाता है। कुछ भक्त सेंधा नमक का उपयोग करते हैं। छठ पूजा के नियम जान लीजिए। व्रती छठ व्रत के चारों दिन नए कपड़े पहनती हैं। महिलाएं साड़ी और पुरुष धोती पहनते हैं। छठ पूजा के दौरान चारों दिन व्रती जमीन पर चटाई पर सोती हैं। व्रती और घर के सभी सदस्य छठ पूजा के दौरान प्याज, लहसुन और मांस मछली बिल्कुल त्याग करते हैं या बिल्कुल न खाएं। पूजा के लिए बांस से बने सूप और टोकरी का इस्तेमाल किया जाता है। छठ पूजा में गुड़ और गेहूं के आटे के ठेकुआ, फलों में केला और गन्ना ध्यान से जरूर खरीद लें। छठी मैया की पूजा विधि जो है, नहाय खाए के दिन सभी व्रती शुद्ध आहार का सेवन करें। खरना के दिन शाम के समय गुड़ की खीर और पूड़ी जो है, रोटी जो है वह बनाकर छठी माता को भोग लगाएं। सबसे पहले इस खीर को व्रती स्वयं खाती हैं और बाद में परिवार और अन्य लोगों को दिया जाता है। छठ के दिन घर में बने हुए पकवानों को बड़ी टोकरी में भरें और घाट पर जाएं। घाट पर ईख का घर बनाकर बड़ा दीपक जलाएं। व्रती घाट में स्नान करके करने के लिए उत-, उतरती हैं और दोनों हाथों में डाल को लेकर भगवान सूर्य को अर्घ देती हैं। सभी व्रती उगते सूर्य को डाल पकड़कर अर्घ देते हैं और सूर्यास्त के बाद घर जाकर परिवार के साथ रात को सूर्य देवता का ध्यान और जागरण किया जाता है। सप्तमी के दिन सूर्योदय से पहले ब्रह्म मुहूर्त में उगते हुए सूर्य को सारे व्रती घाट पर पहुंचते हैं। इस दौरान वो पकवानों की टोकरियां, नारियल और फलों को साथ में रखा जाता है। सभी व्रती उगते सूर्य को जो है डाल पकड़कर अर्घ दिया जाता है। छठी की कथा इस दिन सुनी जाती है और प्रसाद का वितरण किया जाता है। इसके साथ सभी व्रती प्रसाद ग्रहण करके व्रत जो है खोलते हैं। छठ पूजा की सामग्री आप नोट कर लीजिए। छठ पूजा का प्रसाद जो है रखने के लिए बांस की दो टोकरी, बड़ी टोकरियाँ खरीद लें। बांस या फिर पीतल का सूप, दूध दूध और जल के लिए एक ग्लास, एक लोटा और थाली ले लें। स्टील का प्रयोग न करें। इसके अलावा पांच गन्ने जिसमें पत्ते लगे हो, शकरकंदी और सुथनी, पान और सुपारी, हल्दी, मूली और अदरक का जो है हरा पौधा, बड़ा वाला मीठा नींबू, शरीफा, केला और नाशपाती, पानी वाला नारियल, मिठाई, गुड़, गेहूं, चावल का आटा, ठेकुआ, चावल, सिंदूर, दीपक, शहद और धूप का प्रयोग छठ पूजा में किया जाता है। वहीं पहनने के लिए नए कपड़े, दो से तीन बड़ी बांस से टोकरी, सूप, पानी वाला नारियल, गन्ना, लोटा, लाल सिंदूर, धूप, बड़ा दीपक, चावल, थाली, दूध, गिलास, अदरक और कच्ची हल्दी, केला, सेब, सिंघाड़ा, नाशपाती, मूली, आम के पत्ते, शकरकंदी, सुथनी, मीठा नींबू, मिठाई, शहद, पान, सुपारी, केराव, कपूर, कुमकुम और चंदन, छठी मैया का प्रसाद, ठेकुआ, मालपुआ, खीर, खजूर, चावल का लड्डू और सूजी का हलवा आदि छठ मैया को प्रसाद के रूप में आप पहले से तैयार कर लें जो चढ़ाया जाएगा। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसे समसामयिक वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।